हेलो दोस्तों, कैसे आप लोग? मैं उम्मीद करता हूं आप अच्छे होंगे और आपका पढ़ाई भी बहुत अच्छा चल रहा होगा। आज की इस वीडियो में हम लोग देखेंगे वन लाइनर, ठीक है, और ये 2022 का सबसे महत्वपूर्ण Current Affairs है। जो Phool Patti का जो वार्षिकांक आया है इसमें 1000 प्लस जो है वार्षिक आ, मतलब वन लाइनर आया हुआ है और ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। मैं एक बार आपको दिखा देता हूँ और इसमें मैं आपके लिए पहले से ही मेहनत कर दिया हूँ, क्योंकि जिस पे कलर किया गया है उसी बात पे आपको विशेष ध्यान देना है। आपको सभी के सभी वीडियो में ही याद हो जाएगा। देखिए ये है आपका जो वार्षिकांक आया है ना, इसके अंदर जो है 1000 प्लस, यहाँ पे आप देखिए लिखा हुआ है, क्या लिखा हुआ है कि अति महत्वपूर्ण जो है 1000 प्लस जो है वन लाइनर दिया गया, तो उसी को हम लोग कवर करेंगे, ठीक है। इससे आपको काफ़ी बेनिफिट मिलेगा एग्जाम के लिए, चाहे कोई भी एग्जाम दे रहे हैं जहाँ पे Current Affairs आता है वो सभी के लिए बेस्ट है, ठीक है। तो देखिए पहला यहाँ पे देखिए आपको क्या है, पहला पहला कह रहा है क्या कि भारत ने अंडर 19 एशिया कप 2021 क्रिकेट का खिताब किसे हराकर जीता है? तो किसको हराया है? तो भारत ने जीता है अंडर 19 का एशिया कप 2021 का, और श्रीलंका को हराया है। किसको? श्रीलंका को हराया है। दूसरा है आपका कि 1 जनवरी 2022 को कौन सा जो है हाई कोर्ट भारत का पहला पेपरलेस कोर्ट बना है? तो ये आपका केरल उच्च न्यायालय जो बना है ये पेपरलेस बन गया है। अगला है कि निम्नलिखित में से कौन सा राज्य भारत का पहला जो है एलपीजी युक्त और धुआं मुक्त राज्य बना है? तो ये आपका हिमाचल प्रदेश बना है। अगला है कि बहु यानी कि बहुराष्ट्रीय सैन्य अभ्यास मिलन 2022 का आयोजन कहाँ किया गया है? तो ये आपका विशाखापट्टनम में किया गया। कहाँ पे किया गया? विशाखापट्टनम। अगला आपका कि 6 जनवरी 2022 को केंद्रीय मंत्री जितेंद्र सिंह ने कहाँ पर भारत के पहले ओपन रॉक संग्रहालय का उद्घाटन किया है? तो ये आपका हैदराबाद में किया है। कहाँ पे किया है? हैदराबाद में किया है। और किसके द्वारा किया गया है? तो केंद्रीय मंत्री जितेंद्र सिंह के द्वारा किया गया है ओपन रॉक संग्रहालय का उद्घाटन हैदराबाद में। अगला देखिए, अगला आपका जो क्वेश्चन है देखिए, अगला है आपका कि उत्तर प्रदेश सरकार ने मैनपुरी स्कूल का नाम किसके नाम पर रखने की घोषणा किया है? तो ये जनरल बिपिन रावत के नाम पर रखने का घोषणा किया गया है। 9 जनवरी, अगला है आपका कि 9 जनवरी 2022 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने वीर बाल दिवस किस दिन मनाने की घोषणा की है? तो ये आपका 26 जनवरी को मनाने की घोषणा की है। अगला है आपका कि जनवरी 2022 में किसे अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष यानी कि आईएमएफ का नया जो है मुख्य अर्थशास्त्री नियुक्त किया गया है? तो ये किसको किया गया? तो पियर ओलिवियर गैरिच, पियर ओलिवियर गैरिच को नियुक्त किया गया है, आईएमएफ के नया मुख्य अर्थशास्त्री नियुक्त किया गया। अगला है कि निम्नलिखित में से कौन सा शहर जो है जल मेट्रो परियोजना वाला भारत का पहला शहर जो है बन गया? तो जल मेट्रो परियोजना वाला शहर जो बना है ये आपका कोची बना है। कोलकाता से कंफ्यूज नहीं कीजिएगा, कोची बना है, याद रखिएगा। अगला आपका कि 12 जनवरी 2022 को केंद्र सरकार ने भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन यानी कि इसरो का नया अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? तो इसरो के अध्यक्ष अभी यानी कि एस सोमनाथ है इसरो के अध्यक्ष। अगला है कि जल्लीकट्टू बैल प्रतियोगिता का संबंध किस राज्य से? तो ये आपका तमिलनाडु राज्य से है। अगला देखिए, अगला है आपका कि 15 जनवरी 2022 को खादी के कपड़े से बने विश्व का सबसे बड़ा जो है राष्ट्रीय ध्वज कहाँ पर प्रदर्शित किया गया? तो जैसलमेर में किया। कहाँ पे? जैसलमेर में। निम्नलिखित में से किस गांव को भारत का पहला जो है नैपकिन मुक्त नैपकिन मुक्त गांव घोषित किया है? तो ये आपका कुंबलंगी केरल को जो है नैपकिन मुक्त गांव जो है घोषित किया गया है केरल में। अगला है आपका कि भारत में निर्मित जो है ब्रह्मोस मिसाइल खरीदने के लिए भारत के साथ 375 मिलियन अमेरिकी डॉलर का अनुबंध किस देश ने किया है? तो फिलीपींस के साथ हुआ है। ठीक है, किस देश के साथ? फिलीपींस के साथ। फिलीपींस जो है भारत से ब्रह्मोस मिसाइल खरीदेगा। ठीक है, अगला है आपका कि 17 जनवरी 2022 को प्रसिद्ध नर्तक पंडित बिरजू महाराज का निधन हो गया, तो उनका संबंध जो है किस शास्त्रीय नृत्य से था? तो कथक से संबंधित है बिरजू महाराज। अगला क्वेश्चन है आपका कि 16 जनवरी 2022 को किसने इंडिया ओपन बैडमिंटन 2022 में पुरुष एकल का खिताब जीता? तो लक्ष्य सेन के द्वारा जीता गया। कई बार क्वेश्चन ऐसे पूछा गया कि लक्ष्य सेन का संबंध जो है किस खेल से? तो बैडमिंटन से संबंधित है, लक्ष्य सेन का संबंध है बैडमिंटन से। अगला देखिए, अगला जो आपका बाई क्वेश्चन है आगे कि जनवरी 2021 में फीफा का सर्वश्रेष्ठ पुरुष फुटबॉलर किसे चुना गया? तो रॉबर्ट रॉबर्ट लेवांडोस्की को चुना गया। किसको? रॉबर्ट लेवांडोस्की को फीफा का सर्वश्रेष्ठ फुटबॉल फुटबॉलर जो है चुना गया 2021 के लिए। अगला है कि जनवरी 2022 में किसे दे, आ, किस देश ने महात्मा गांधी के नाम पर एक जो है मेट्रो स्टेशन के नाम रखने की घोषणा किया है? तो मॉरिशस जो है महात्मा गांधी के नाम पर एक मेट्रो स्टेशन का नाम रखेगा। अगला है 23 जनवरी 2022 को व्यक्तिगत श्रेणी में सुभाष चंद्र बोस आपदा प्रबंधन पुरस्कार जो है किसको मतलब दिया गया? ठीक है, तो प्रोफेसर विनोद शर्मा को जो है आप मतलब व्यक्तिगत श्रेणी में सुभाष चंद्र बोस पुरस्कार जो है प्रोफेसर विनोद शर्मा को दिया गया। अगला है कि भारत की पहली जो है भारत की पहली यूएनडीपी यूएनडीपी युवा जलवायु चैंपियन यानी कि यूथ क्लाइमेट चैंपियंस कौन बने? तो प्राजक्ता कोली। कौन बने? प्राजक्ता कोली। यूएनडीपी के यूथ क्लाइमेट चैंपियंस कौन बने? तो प्राजक्ता कोली बने हैं। ठीक है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला है कि भारत की पहली पैरा बैडमिंटन अकादमी स्थापित की गई है कहाँ पे? तो पैरा बैडमिंटन का स्थापना उत्तर प्रदेश के लखनऊ में किया गया। अगला है कि 23 जनवरी 2022 को किसे नेताजी पुरस्कार से सम्मानित किया गया? तो शिंजो आबे को नेताजी पुरस्कार से सम्मानित किया गया। ये जापान के प्रधानमंत्री थे, इनका निधन हो गया। अगला है आपका कि ICC women's cricket of the year 2021 किसे चुना गया? तो स्मृति मंधाना को चुना गया। भारत का पहला जो है ग्रिफिन नवाचार केंद्र कहाँ स्थापित किया जाएगा? तो केरल में किया जाएगा। भारत का पहला जो है ग्रिफिन नवाचार केंद्र कहाँ पे? तो केरल में स्थापित किया जाएगा। अगला है कि पद्म विभूषण सम्मान 2022 कितने व्यक्तियों को दिया गया? तो चार व्यक्तियों को पद्म विभूषण पुरस्कार 2022 दिया गया। निम्नलिखित में से किस राज्य में भारत में अपनी तरह का पहला और एशिया का सबसे बड़ा वैज्ञानिक वर्ल्ड एटलस लॉन्च किया। तो आपको सिर्फ याद क्या रखना है कि वर्ल्ड एटलस किसके द्वारा लॉन्च किया गया, तो ये केरल राज्य के द्वारा वर्ल्ड एटलस जो है लॉन्च किया गया। अगला आपका कि जनवरी 2022 में किस भारतीय टाइगर रिजर्व को टी एक्स टू वैश्विक पुरस्कार से सम्मानित किया गया? सत्यमंगलम टाइगर रिजर्व को सम्मानित किया गया। और ये क्वेश्चन सचिवालय सहायक के थर्ड शिफ्ट में बिहार में आया था, ये क्वेश्चन है, ठीक है। अगला देखिए, अगला जो आपका क्वेश्चन है थोड़ा बड़ा कर लेते हैं, देखिए अच्छा से दिख रहा होगा। देखिए अगला आपका क्वेश्चन है कि 17 फरवरी 2022 को किस शहर में वाटर टैक्सी सेवा शुरू किया गया? देखिए वाटर टैक्सी सेवा की बात करेगा तो ये कहाँ पे? मुंबई में शुरू किया गया। कहाँ पे? मुंबई में शुरू किया गया। वाटर टैक्सी सेवा की शुरुआत मुंबई में किया गया। अगला है कि निम्नलिखित में से कौन सा देश जो है भारत का यूपीआई सिस्टम अपनाने वाला विश्व का पहला देश बना है? तो भारत का जो यूपीआई सिस्टम है उसको अपनाने वाला जो विश्व का पहला देश है वो नेपाल बना है। अगला है कि परामर्श 2022 क्या है? तो ये कैरियर काउंसलिंग वर्कशॉप है। क्या है? कैरियर काउंसलिंग वर्कशॉप है। अगला है आपका कि बीजिंग शीतकालीन ओलंपिक 2022 में कौन सा देश जो है पदक तालिका में शीर्ष स्थान पर रहा? तो बीजिंग में जो शीतकालीन ओलंपिक में शीर्ष स्थान पर रहा वो आपका नॉर्वे रहा है। कौन रहा? नॉर्वे रहा है। अगला है आपकी सुर्खियों में रहे डोनेट्स्क और लुहांस्क जो है क्षेत्र जो है किस देश में है? तो ये जो है यूक्रेन में है और इस पे अभी जो है रसिया का मतलब रूस का अधिकार हो गया है। अगला है कि यानी कि फरवरी 2022 में यूएस चैम्बर ऑफ कॉमर्स द्वारा जारी अंतर्राष्ट्रीय बौद्धिक संपदा सूचकांक 2022 में भारत का कौन सा स्थान है? तो चालीसवां स्थान जो है भारत का है। किसमें? तो अंतर्राष्ट्रीय बौद्धिक संपदा सूचकांक में जो है भारत का स्थान कितना है? तो चालीसवां है। अगला देखिए, अगला जो आपका क्वेश्चन है कह रहा है कि सत्ताईस फरवरी से सत्ताईस फरवरी से 10 मार्च 2022 तक भारत और किस देश के बीच जो है धर्म गार्जियन अभ्यास जो है आयोजन किया गया? तो जापान के बीच में। भारत और किसके बीच में? जापान। धर्म गार्जियन जो होता है भारत और जापान के बीच में होता है। अगला है कि यूक्रेन से भारतीयों की वापसी के लिए भारत सरकार ने कौन सा ऑपरेशन शुरू किया? तो ऑपरेशन गंगा को शुरू किया गया। अगला है कि 18 जनवरी 2022 को जल जीवन मिशन के तहत कौन सा जिला जो है सौवा हर घर जल वाला जिला बन गया? तो ये हिमाचल प्रदेश में और ये चंबा है, हिमाचल प्रदेश के चंबा। अगला है कि भारतीय रेलवे की सबसे लंबी सुरंग जिसे हाल ही में जोड़ा गया है, तो वो भारतीय रेलवे का जो सबसे लंबा सुरंग है जिसको हाल ही में जोड़ा गया उसका नाम क्या है? तो टी फोर्टी नाइन उसका नाम है। क्या नाम है? T forty nine. अगला है कि जनवरी दो हज़ार बाईस जनवरी सॉरी फरवरी 2022 में चर्चा में रहा प्रोजेक्ट सद्भावना और प्रोजेक्ट आहार का संबंध किस राज्य से है?
तो प्रोजेक्ट जो सद्भावना है और प्रोजेक्ट आहार जो है ये आपका असम राज्य से संबंधित है। किससे? असम राज्य से संबंधित है। अगला देखिए दोस्तों, अगर आपको अच्छा लग रहा है तो एक बार लाइक कर दीजिए और एक दोस्तों के साथ शेयर भी कर दीजिए, आपसे ये रिक्वेस्ट है। अगला देखिए, अगला आपका इक्कीस नंबर क्वेश्चन है, सॉरी इक्कीसवें इक्कीसवें विश्व सतत विकास शिखर सम्मेलन 2022 की मेजबानी किस देश ने की? तो भारत के द्वारा किया गया। इक्कीसवें विश्व सतत विकास शिखर सम्मेलन का मेजबानी जो है किसके द्वारा? तो भारत के द्वारा किया गया। अगला है कि निम्नलिखित में से कौन सा देश नागरिक हवाई अड्डे में ड्रोन उड़ाने, कौन सा देश जो है नागरिक हवाई क्षेत्र में, नागरिक हवाई क्षेत्र में ड्रोन उड़ाने की अनुमति देने वाला विश्व का पहला देश बना? तो इजराइल जो है विश्व का पहला देश बना है जिसने नागरिक हवाई क्षेत्र में भी ड्रोन उड़ाने का अनुमति दे दिया है। अगला है कि तुर्की के राष्ट्रपति Recep Recep Tayyip Erdogan Recep Tayyip Erdogan ने अपने देश का नाम बदलकर क्या कर दिया है? तो तुर्की का नाम बदल के तुर्की कर दिया गया। बस आपको ये याद रखना है कि तुर्की के नाम बदल करके अभी तुर्की किया गया और वहाँ के जो राष्ट्रपति रेचप तैयब है, ठीक है। अगला है कि यानी कि सौभाग्य योजना के तहत जो है सौर विद्युतीकरण के मामले में कौन सा राज्य जो है सबसे आगे है? तो सबसे आगे जो है आपका राजस्थान जो है सबसे आगे है। अक्सर चर्चा में रहने वाले विश्व की सबसे बड़ी प्रवाल भित्ति, प्रवाल भित्ति जो है ग्रेट बैरियर, ये ग्रेट बैरियर रीफ जो है ये कहाँ है? तो ये ऑस्ट्रेलिया में है। ग्रेट बैरियर रीफ जो है ऑस्ट्रेलिया में। अगला देखिए, अगला जो है आपका यानी कि Hwasong, Hwasong twelve, Hwasong twelve ballistic missile का परीक्षण किस देश ने किया है? तो ये उत्तरी कोरिया के द्वारा किया गया। हवासोंग ट्वेल्व बैलिस्टिक मिसाइल का परीक्षण उत्तरी कोरिया के द्वारा किया गया। अगला है कि विश्व की पहली जो है plant based COVID nineteen vaccine कौन सी है? तो ये आपका कोविफेंज है। कई एग्जाम में ये पूछा भी जा चुका है, कोविफेंज इसका नाम है। अगला है कि प्रो कबड्डी लीग का आठवें सीजन का खिताब किसने जीता है? तो दिल्ली दबंग के द्वारा आठवें सीजन का खिताब जीता गया है। अगला है कि विश्व तीरंदाजी पैरा चैंपियनशिप, विश्व तीरंदाजी पैरा चैंपियनशिप में रजत पदक जीतने वाली पहली भारतीय महिला खिलाड़ी कौन बनी? पहली भारतीय महिला खिलाड़ी बनी, उनका नाम क्या है? तो पूजा जातियान है। उनका नाम क्या है? पूजा जातियान उनका नाम है। अगला है कि Ketanji Brown Jackson, Ketanji Brown Jackson किस देश के सुप्रीम कोर्ट की पहली अश्वेत महिला न्यायाधीश बनी है? तो ये अमेरिका के सुप्रीम कोर्ट के पहली जो अश्वेत महिला न्यायाधीश बनी है, इनका नाम क्या है? तो केतांजी ब्राउन जैक्सन इनका नाम है। अगला है कि विश्व का सबसे बड़ा कार्गो विमान जो मालवाहक होता है कौन सा है जो हाल ही में चर्चा में रहा है? तो एंटो एंटोनोव एंटोनोव 225 मरिया है। इनका नाम क्या है? एंटोनोव 225 मरिया। ये कलर किया हुआ ना, इस पर आपको ज़्यादा फोकस जा रहा होगा, ठीक है। तो उसी बात को फोकस कीजिए, आपका एग्जाम में अच्छा हो जाएगा, ठीक है। अगला देखिए, अगला जो है आपका क्या कह रहा है कि 2 मार्च 2022 को महिला और बाल विकास मंत्री स्मृति ईरानी ने स्त्री मनोरक्षा परियोजना का शुभारंभ कहाँ किया है? तो ये बेंगलुरु से किए है। कहाँ से किए हैं? बेंगलुरु से स्मृति ईरानी के द्वारा ये शुरू किया गया। इनका ना, इसका नाम क्या है? तो इसमें यानी कि स्त्री मनोरक्षा परियोजना, ठीक है, इसका शुभारंभ जो है बेंगलुरु से किए है स्मृति ईरानी। अगला है कि 4 मार्च 2022 को किस देश के क्रिकेटर, किस देश के क्रिकेटर शेन वार्न का निधन हो गया? तो ऑस्ट्रेलिया के क्रिकेटर थे, इनका निधन हो गया। अगला है कि चर्चा में रहा भारत का पहला स्वदेशी प्रशिक्षण विमान, स्वदेशी प्रशिक्षण विमान यानी कि चर्चा में रहा स्वदेशी प्रशिक्षण विमान, उसका नाम क्या है? तो हंसा एनजी उसका नाम है, हंसा एनजी उसका नाम है, जो कि स्वदेशी प्रशिक्षण विमान है भारत का, ठीक है, ये चर्चा में रहा था। अगला है कि 4 मार्च 2022 को किस राज्य के मुख्यमंत्री ने अम्मा और बहिनी योजना शुरू करने की घोषणा किया है? तो सिक्किम के द्वारा अम्मा और बहिनी योजना शुरू करने की घोषणा किया गया। अगला है कि 8 मार्च 2022 को भारतीय रिजर्व बैंक ने फीचर, फीचर फोन के लिए यूपीआई आधारित पेमेंट प्रोडक्ट को लॉन्च किया है, उसका नाम क्या है? तो यूपीआई 123 पे है, यूपीआई 123 पे है। ये किसके द्वारा लॉन्च किया गया? तो ये आरबीआई के द्वारा लॉन्च किया गया, ये आपको याद रखना है। अगला है आपका, अगला है कि मार्च 2022 में किस राज्य ने नान, नान मुधलवना योजना शुरू किया है? तो ये तमिलनाडु के द्वारा किया गया। किसके द्वारा? तमिलनाडु के द्वारा किया गया। अगला है कि निम्नलिखित में से किस देश ने एक सैन्य अभ्यास नूरी लॉन्च किया है? तो नूरी किसके द्वारा लॉन्च किया गया? सैन्य उपग्रह है, ठीक है, सैन्य अभ्यास नहीं, सैन्य उपग्रह है। तो नूरी को लॉन्च किसके द्वारा किया गया? तो ईरान के द्वारा नूरी को लॉन्च किया गया। अगला है भगवान बुद्ध की सबसे बड़ी शयन मुद्रा में यानी कि सोते हुए शयन मुद्रा में प्रतिमा का निर्माण भारत में कहाँ किया जा रहा है, जिसका उद्घाटन फरवरी 2023 में होगा? तो ये बोध गया में मतलब बनाया जा रहा है, इसका उद्घाटन फरवरी 2023 में होगा। चलिए अगला पेज हम लोग देखते हैं। देखिए अगला आपका पेज है, कह रहा है कि 8 मार्च 2022 को भारत का पहला 100% महिला स्वामित्व वाला औद्योगिक पार्क कहाँ खोला गया? 100% महिला स्वामित्व वाला, 100% महिला स्वामित्व वाला जो औद्योगिक पार्क खोला गया, ये हैदराबाद में खोला गया। अगला है कि अंतर्राष्ट्रीय निशानेबाजी, अंतर्राष्ट्रीय निशानेबाजी खेल महासंघ विश्व कप 2022 में कौन सा देश जो है पदक तालिका में शीर्ष रहा है? पदक तालिका में शीर्ष रहा है कौन सा देश? तो भारत रहा इसमें शीर्ष स्थान पे, ठीक है, किसमें? तो आईएसएसएफ में जो है भारत जो है इसमें 2022 में शीर्ष स्थान पे रहा। अगला है कि 12 मार्च 2022 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किस राज्य में स्थित अंतर्राष्ट्रीय रक्षा, अंतर्राष्ट्रीय रक्षा विश्वविद्यालय राष्ट्र को समर्पित किया है? तो ये कहाँ पे? गुजरात राज्य में है। कहाँ पे? गुजरात राज्य में ये प्रधानमंत्री मोदी जी के द्वारा समर्पित किया गया। अगला है कि रेलवे के किस मंडल में भारतीय रेलवे के पहले गति शक्ति कार्गो टर्मिनल का उद्घाटन किया गया? तो ये आपका आसनसोल मंडल में किया गया और काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, ठीक है। गति शक्ति कार्गो टर्मिनल का उद्घाटन कहाँ पे किया गया? तो आसनसोल मंडल में किया गया। अगला देखिए, अगला जो आपका क्वेश्चन है, कह रहा है कि मार्च 2022 में कौन सा राज्य देश में पहला जो है चाइल्ड बजट पेश करने वाला राज्य बन गया है? तो ठीक है, मतलब पहला राज्य बना है जो चाइल्ड बजट पेश किया, तो ये आपका मध्य प्रदेश के द्वारा चाइल्ड बजट पेश किया गया। अगला है आपका कि 13 मार्च 2022 को पचहत्तरवें बाफ्टा पुरस्कार 2022 में किस फिल्म को सर्वश्रेष्ठ फिल्म पुरस्कार प्रदान किया गया? तो ये द पावर ऑफ डॉग को किया गया। किसको किया गया? द पावर ऑफ डॉग को किया गया। अगला है कि रिस्ट एश्योर्ड, रिस्ट एश्योर्ड नामक आत्मकथा किसकी है जिसका विमोचन जो है, जिसका विमोचन 12 मार्च 2022 को किया गया? तो ये किसका है, मतलब इसका नाम क्या है? तो रिस्ट एश्योर्ड नामक आत्मकथा ये किसका है? तो ये है गुंडप्पा विश्वनाथ का, गुंडप्पा, गुंडप्पा विश्वनाथ का है। किसका? गुंडप्पा विश्वनाथ का। अगला है चर्चा में रहा म्यूजियम ऑफ द फ्यूचर कहाँ स्थित है? तो म्यूजियम ऑफ द फ्यूचर जो है ये आपका दुबई में है। ये क्वेश्चन भी एग्जाम में आ चुका है। अगला है कि कैटलिन, कैटलिन नोवाक किस देश, किस देश की पहली महिला राष्ट्रपति बनी है? तो ये आपका हंगरी के बनी है। कैटलिन नोवाक जो है किस देश की महिला राष्ट्रपति बनी है? तो हंगरी के है, ठीक है। युविका 2022 कार्यक्रम जो है इसरो से संबंधित है। युविका 2022 कार्यक्रम इसरो से संबंधित है। अगला है आपका कि भारत की पहली मेडिकल सिटी इंद्रानी मेडिकल कहाँ स्थापित किए जाने की घोषणा किया गया है? तो ये पुणे में स्थापित किया जाएगा। अगला देखिए, अगला जो आपका क्वेश्चन है, क्वेश्चन क्या कर रहा है? कर रहा है कि भारत के पहले digital water data bank aquarium का उद्घाटन किस राज्य में किया गया? तो ये आपका कर्नाटक राज्य में किया गया है। अगला है आपका कि चौवालीसवें विश्व शतरंज ओलंपियाड 2022 की मेजबानी की है किसके द्वारा? तो भारत के द्वारा ये किया गया है। चौवालीसवें विश्व शतरंज ओलंपियाड जो है 2022 की मेजबानी भारत ने किया है। अगला है कि 250 वनडे विकेट लेने वाली विश्व की पहली महिला खिलाड़ी कौन बन गई है? तो झूलन गोस्वामी जो है विश्व की पहली महिला खिलाड़ी बनी है जिन्होंने 250 वनडे विकेट ली है। अगला है आपका कि मिस वर्ल्ड 2021 का खिताब किसने जीता है? तो कैरोलिना विलास्टका के द्वारा जीता गया है मिस वर्ल्ड 2021 का खिताब। मिस यूनिवर्स का खिताब 2021 किसके द्वारा जीता गया? आप एक बार कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए, ठीक है। मैं इतना बता देता हूँ वो इंडियन है, ठीक है। अगला देखिए, अगला है निम्नलिखित में से, निम्नलिखित में से किसे इकतीसवां डीजी बिरला पुरस्कार प्रदान किए जाने की घोषणा की गई है? तो प्रोफेसर नारायण, प्रोफेसर नारायण प्रधान को ये पुरस्कार मिलेगा। इकतीसवां जो है डीजी बिरला पुरस्कार जो है, डीजी बिरला पुरस्कार किसको प्रदान किया जाएगा? तो प्रोफेसर नारायण प्रधान को किया जाएगा। अगला है आपका कि 18 मार्च 2022 को जारी वैश्विक खुशहाली रिपोर्ट 2022 में भारत ने कौन सा स्थान प्राप्त किया है? तो भारत ने खुशहाली में जो है भारत ने 136वां स्थान प्राप्त किया है। अगला है कि राष्ट्रीय ई विधान एप्लीकेशन के कार्यक्रम कार्यक्रम के तहत निम्नलिखित में से किस राज्य की विधानसभा भारत की पहली पेपरलेस विधानसभा बन गई? तो नागालैंड जो है पहला पेपरलेस विधानसभा बन गया है। अगला देखिए, अगला जो आपका क्वेश्चन है, क्वेश्चन कह रहा है कि 20 मार्च 2022 को all India open badminton championship 2022 में मेंस सिंगल का खिताब किसने जीता है? तो मेंस सिंगल का खिताब जो है विक्टर एक्सेल्सन के द्वारा जीता गया। All all England open badminton championship में जो मेंस सिंगल का खिताब जीता है किसने जीता है? तो विक्टर एक्सेल्सन के द्वारा जीता गया है। और ये सभी क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, आपके एग्जाम में यहाँ से क्वेश्चन जरूर देखने के लिए मिलेगा। अगला देखिए, अगला है आपका कि चर्चा में रही हाइपरसोनिक मिसाइल किंजल। किंजल जो है किस देश से संबंधित है? तो ये रूस से संबंधित है। किंजल मिसाइल जो है रूस से संबंधित है। चक्रवाती तूफान असनी का नामकरण किस देश ने किया है? तो आपका श्रीलंका के द्वारा किया गया। आसानी लिखा रहे तभी भी या असनी लिखा रहेगा तभी भी श्रीलंका के द्वारा किया गया। अगला है कि एशियाई बिलियर्ड चैंपियनशिप 2022 का खिताब किसने जीता है? तो पंकज आडवाणी के द्वारा ये खिताब जीता गया है। अगला है कि कार्बन न्यूट्रल खेती के तरीकों को शुरू करने वाला भारत का पहला राज्य कौन बना है? तो ये केरल बना है। कौन राज्य बना है? केरल राज्य बना है। अगला है कि 23 मार्च 2022 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहाँ पर विप्लव विप्लवी भारत गैलरी का उद्घाटन किया है? तो कोलकाता में किया। विप्लवी भारत के यानी कि विप्लवी भारत गैलरी का उद्घाटन मोदी जी के द्वारा किया गया और कहाँ पे? कोलकाता में किया गया। अगला जो है आपका क्या करा है कि मार्च यानी कि 23 मार्च 2022 को किसे जो है यानी कि एबल पुरस्कार एबल पुरस्कार दिए जाने की घोषणा की गई है? तो डेनिस पार्लेन डेनिस पार्नेल सुलिवन को दिया जाएगा। एबल पुरस्कार 2022 जो है किसको दिया जाएगा? तो डेनिल पार्नेल सुलिवन को दिया जाएगा। अगला है कि आरबीआई के गवर्नर शक्तिकांत दास ने कहाँ पर जो है reserve bank reserve bank innovation hub reserve bank innovation hub का उद्घाटन किया? तो बेंगलुरु में। शक्तिकांत दास के द्वारा जो आरबीआई के भी गवर्नर हैं इनके द्वारा रिजर्व बैंक इनोवेशन हब का उद्घाटन जो है बेंगलुरु में किया गया। अगला है आपका कि 26 और 27 मार्च 2022 को किस राज्य में जो है कंबाला का आयोजन किया गया? तो कंबाला का जो आयोजन किया जाता है ये हर बार कर्नाटक में किया जाता है। अगला है आपका कि 27 मार्च 2022 को केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने कहाँ पर integrated command and control centre ICCC का लोकार्पण किया? तो ये आपका चंडीगढ़ यूनिवर्सिटी में किए हैं, जो चंडीगढ़ में पड़ता है। अगला है आपका कि 25 मार्च 2022 को केंद्रीय पर्यावरण मंत्री भूपेंद्र यादव ने किस दिन को राष्ट्रीय डॉल्फिन दिवस के रूप में आयोजित करने की घोषणा किया है? तो पाँच अक्टूबर को जो राष्ट्रीय डॉल्फिन दिवस मनाया जाएगा। अगला है कि एशिया का सबसे बड़ा ट्यूलिप गार्डन कहाँ स्थित है जिसे हाल ही में आम जनता के लिए खोला गया? तो ये श्रीनगर में है, जो जम्मू कश्मीर में पड़ता है। कहाँ पे? श्रीनगर में, जम्मू कश्मीर में पड़ता है। दोस्तों अगर ये सब चीज़ें आपको अच्छा लग रहा है तो आप हमारे मोटिवेशन के लिए एक बार लाइक ज़रूर कर दीजिए और एक कमेंट आप छोड़ सकते हैं कि हाँ आपको अच्छा लगा या नहीं लगा और आप क्या और सुधार चाहते हैं। देखिए अभी अपने चैनल पे हमेशा रेगुलर वीडियो आएगा, बस आप बने रहिए और इससे आपको काफ़ी बेनिफिट होगा। एकदम कम टाइम में बेस्ट कंटेंट कैसे दिया जाए इसके लिए हम हमेशा प्रयास करते हैं। तो thanks for watching, okay bye, जय हिंद दोस्तों।